Hello friends and welcome back to Chikis Biology, another video tutorial. In this video tutorial I am going to discuss about BSC Genetics course. आई हम लोग बात करेंगे BSC Genetics course के बारे में और देखेंगे कि इस course को करने के बाद हमारे लिए कौन-कौन से best career options हो सकते हैं या हम लोग further कहां पर job कर सकते हैं. तो friends, आप लोगों को क्या करना है? आप लोगों को इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेके end तक देखना है. इस वीडियो को आप लोगों को बिल्कुल भी skip नहीं करना है. तो friends, आप लोगों को इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेके end तक देखना है. तो हम लोग इस टार्ट करते हैं. यह जो हमारा course है, B.H.C. Genetics जो हमारा course है, इस course को आप लोग, जब आप लोग अपना 12th class PCB से कर लेते हैं, तो आप लोग eligible हो जाते हैं इस course को करने के लिए. तो अगर आप लोगोंने physics, chemistry, biology से अपना 12th class किया है, तो आप लोग B.H.C. Genetics course कर सकते हैं और इस course को इंडिया के अंदर बहुत सारी government, बहुत सारी private universities जो हैं आप लोगों को provide कराती हैं और फर्दर आप लोगों वहाँ पर admission दे सकते हैं, देहन अपने इस course को कर सकते हैं. यह जो course है, यह course हमारा एक important and crucial course है और biological जो हमारे students होते हैं, biological field से जो हमारे जुड़े students होते हैं, वो सभी students इस course को कर सकते हैं और इस course में bright future है और आप लोग इस course को करने के बाद easily कहीं पे भी job पा सकते हैं. तो friends, कई universities हमारी ऐसी होती हैं, जो इस course को 4 year में कराती हैं, कुछ universities ऐसी होती हैं, जो 3 year में इस course को कराती हैं. तो ये उनिवस्टी पे डिबाइड करता है, ठीक है, आप लोग कौन सी उनिवस्टी से इस course को कर रहे हैं, और कुछ उनिवस्टी जो इस course को semester wise कराती हैं, और कुछ उनिवस्टी जो इस course को year wise कराती हैं, तो friends, अब हम लोग बात करते हैं, some specialized fields for genetics, ठीक है, BSC genetics, अगर आप लो quantitative genetics, आप लोग इसमें जर्नली एक specialized field है genetics की, ठीक है, ecological genetics है, population genetics है, human genetics है, human, sorry, immunogenetics है, human genetics के बाद immunogenetics है, और medical genetics है, next, हमारा classical genetics है, next, molecular genetics है, तो ये कुछ specialized एक तरह से fields हैं, जो हमारा genetics के साथ में जुड़ी है, तो BSC genetics अगर आप लोग course कर लेते हैं, तो इन सम specialized fields में आप लोग work कर सकते हैं, friends, specialized fields जो हैं, या specialization आप लोग तब ले सकते हैं, किसी भी field में, अगर आप लोग उस course related, आप लोग MSC course कर रहे हैं, ठीक है, BSC course में जो हैं, सभी subjects होते हैं, वो आप लोगों को commonly वहाँ पे read करने होते हैं, बट अगर आप लोग उसी field से related, कोई master degree करते हैं, आप लोग PhD course करत हैं, तो वहाँ पे आप लोगों को option मिलता है, specialization choose करने का, तो आप लोग further specialization चूज कर सकते हैं, बट BSC course अगर आप लोगों कोई भी bachelor course अगर आप कर रहे हैं, तो वहाँ पे आप लोगों के पास में specialization चूज करने का कोई option नहीं रहता, बट फिर भी मनें आप लोगों को यहां पे कुछ specializations बताएं हैं जो हमारे genetics course के साथ में जुड़े हैं और इन सभी specializations को आप लोग read करते हैं अपनी bachelor course में बट इन सभी specializations में से आप लोग एक specialization चूज करते हैं अपने MSC course में अगर आप लोग उसी field से related वो MSC course further proceed कर रहे हैं या PhD course further proceed आप लोग वहां पे कर रहे हैं नेक्स्ट आप लोग बात करते हैं some employment areas where you work after studying B.S.C. Genetic course ठीक है तो आप लोग hospitals में जा सकते हैं आप लोग military में जा सकते हैं ठीक है defense services वगरा में ठीक है आप लोग DNA forensic departments में आप लोग जा सकते हैं as a professor, as assistant professor बट इसके लिए आप लोगों को further इसी field में आप लोगों को M.S.C. course करना पड़ेगा या कोई master course करना पड़ेगा या कोई doctoral degree करनी पड़ेगा आप लोगों को PhD करना पड़ेगा या M.Phil course करना पड़ेगा ठीक है आप लोग consultancy होती हैं बहुत सारी genetics field से related उन सभी consultancies के साथ में आप लोग work कर सकते हैं आप लोग pharma industry में काम कर सकते हैं pharma industry में भी B.S.C. genetics जो students होते हैं उनको recruit किया जाता है आप लोग agriculture firms के साथ में अपना further work कर सकते हैं आप लोग research institutions होते हैं उनके साथ में आप लोग work कर सकते हैं बट research institutions में भी आप लोग तभी work कर सकते हैं अगर आप लोगों के पास में M.S.C. master degree इसी कोर से related हो और या PhD degree हो ठीक है नेक्स्ट आप लोग animal breeding industries के साथ में आप लोग further work कर सकते हैं animal breeding industries जो होती हैं वो भी जो B.S.C. genetics students होते हैं उनको recruit करती हैं लिया के अंदर और अब हम लोग बात करते हैं some job profiles कुछ job profiles के बारे में बात करते हैं जो इसी course related है या इस course को करने के बाद आप लोग महां पे further जा सकते हैं और अपना work कर सकते हैं तो friends genetics-lab technician आप लोग बन सकते हैं ठीक है इस course को करने के बाद आप लोग clinical geneticist आप लोग बन सकते हैं ठीक है आप लोग regulatory process manager आप लोग सकते हैं इसी field में आप लोग bio tech sales engineer बन सकते हैं इसी field में ठीक है आप लो कंस्रreens लोग फार्मसीटिकल्स में जा सकते हैं ठीक आप लोग सीनियर साइंटिफिक ऑफिसर बन सकते हैं जेनेटिक कोर्स को करने के बाद आप लोग प्रिंसिपल प्लांट ब्रीडर बन सकते हैं आप लोग channel enablement specialist आप लोग बन सकते हैं ठीक है आप लोग data specialist बन सकते हैं advanced analytics में ठीक है और आप लोग next technical solution manager बन सकते हैं इसी field में ठीक है और इंडिया के अंदर generally जो sales ली होती है इस course को करने के बाद वो होती है 20,000-25,000 आप लोगों को starting में 20,000-25,000 परमंती यहां पर मिलता है अगर आप लोग किसी अच्छे reputated जगह पर आप लोगों को job मिल जाती है तो तो friends अब हम लोग बात करते हैं कुछ top recruiters के बारे में यानि जो इंडिया गेंदर top recruiters हैं जो इस course को करने के बाद students को recruit करते हैं तो हम लोग बोलते हैं top recruiters उनको तो top recruiters जो यहां पर हैं वो यह हैं AIMS जो है top recruiter है BSC genetics students का ठीक है TATA Memorial Center भी एक top recruiter के तरह यहां पर आता है और Indian Society of Cell Biology भी top recruiters में हैं और BCS in silico biology भी top recruiters में हैं इस course को करने के बाद तो अगर आप लोग उने BSC genetics course कर लिया है और आप लोग जोब करना चाहते हैं तो आप लोग इन सभी जो top recruiters हैं यहां पर आप लोग फर्दर अपना resume में send कर सकते हैं यहां यहां पर आप लोग contact कर सकते हैं और अगर आप लोग इसी field में फर्दर आगे higher education में जाना चाहते हैं तो आप लोग MSC genetics course कर सकते हैं आप लोग PhD genetics course कर सकते हैं और कहां से आप लोग यह सभी course कर सकते हैं कौन से हमारे top जो institutions हैं जो genetics course को कराते हैं BSC MSC और PhD उस पे हम लोग अपने next video में discuss करेंगे और हम लोग अपने next video में यही बताएंगे कि इडिया के अंदर कौन से हमारे टॉप जो जनेटिक्स कोर्स कराते हैं इंसिट्यूशन वो कौन से हैं तो अगर आप लोग चाहते हैं कि में फ्योचर में आप लोगों को ऐसी वीडियो प्रोवाइड कराता रहूं तो फ्लीज फ्रेंड्स मेरे चनल को सब्सक्राइब करना ना बोले और इस वीडियो को जात से आपिटिक्त聊ू आप झाले में आप मुल्स करका जो ह संडूब को लोगोे, जो पर हम में कर दो कर दो क्सक्राइब कर दो लोगी इसराउक कारें